आ, आपका ओहो चलो चलते हैं। और टाइम will will try कि बेटा ये ना, मतलब विल ट्राई कि KINEMATICS जो है अराउंड 3 से 4 लेक्चर्स में विल फिनिश, ठीक है। If it goes to 4 lecture also कोई दिक्कत नहीं है, जिसमें टू डी भी कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन फिर भी will try to finish in 4 lectures, else 5, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत बड़ा चंक है। एक बार ये समझ आ गया न्यूटन लॉज ऑफ मोशन यूं उड़ाएंगे, वर्क पावर एनर्जी उड़ाएंगे, उसके बाद आपका रोटेशन उड़ाएंगे, तो बहुत बड़ा चंक खत्म हो जाएगा। लेकिन चलेंगे धीरे धीरे चलेंगे। तो अब आते हैं, अब आते हैं आपकी इंपॉर्टेंट बात पे, वो है बहुत इंपॉर्टेंट बात है, फोर्थ बात क्या है, वेलोसिटी। अगर मैं बहुत ही लेमन टर्म्स में बोलूं, बहुत ही बेसिक टर्म्स में बोलूं, तो मैं कह सकता हूं velocity is nothing but speed plus direction. अगर मैं आपको फील देने की कोशिश करूं तो जैसे displacement was nothing but distance with direction, एक सेंस में अगर हम सोचें तो velocity is nothing but speed. मतलब अगर मैं बोल दूं if I am travelling with, let's say if I say that if I travel with a speed of 5 metre per second, if I am giving this much information, अगर मैं इतनी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं तो वो आ, वो क्या होगा, वो सिर्फ एक स्पीड होगी। लेकिन इफ आई से कि if I am travelling at 5 metre per second but in north direction, तो वो क्या हो गई, उसकी वेलोसिटी हो गई। मतलब सिंपल सा यूनिक सा एक छोटा सा डिफरेंस है कि अगर आप डायरेक्शन बोल रहे हैं तो वो वेलोसिटी है, और अगर डायरेक्शन नहीं बोल रहे हैं तो वो स्पीड है। क्यों ऐसा? क्योंकि अगर if I say let's say I am travelling at 5 kilometre per hour, तो आपको क्या पता चलेगा मैं कहां पहुंचूंगा, सोच के देखो। लेकिन if I say that I am travelling at 5 kilometre per hour towards east, तो आपको यह पता चलेगा कि मैं एक घंटे बाद ईस्ट में 5 किलोमीटर दूर होऊंगा। यही तो डिफरेंस आता है ना। तो कैसे वो डिफरेंस क्रिएट होता है ध्यान समझना। मतलब ये समझ आ गया इसका डायरेक्शन है तो भैया ये वेक्टर तो है ही है, मतलब ये वेक्टर क्वांटिटी तो है ही है। कैसे डिफाइंड होती है वेक्टर क्वांटिटी, अब ध्यान से देखना है। जनरली वेलोसिटी को जो हम डिफाइन करते हैं बहुत जनरली, तो उसको हम डिफाइन करते हैं कुछ इस तरीके से, उसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट, तो हम उसको बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। बहुत ही बेसिक लेवल पे अगर मैं कहूं तो मैं कहूंगा डिस्प्लेसमेंट। अब देखो मजबूरी मेरी क्या है कि स्पीड को भी एस से रिप्रेजेंट करते हैं, डिस्प्लेसमेंट को भी एस से रिप्रेजेंट करते हैं, बट डोंट वरी, डिस्टेंस को भी एस से रिप्रेजेंट करते हैं, बट डोंट वरी, मेजरली अगर एस कहीं लिखा हुआ है उसके ऊपर वेक्टर लगा है तो वो डिस्प्लेसमेंट है, अगर उसमें वेक्टर नहीं लगा तो वो मेजरली डिस्टेंस होगा, एल्स स्पीड भी हो सकता है डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चन, वो क्वेश्चन में लिखा होगा, लेकिन mostly it is all about displacement upon time. ये मैं बहुत बेसिक लेमन वे में समझा रहा हूं आपको, एक बेसिक फील दे रहा हूं कि भैया वो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है। अगर हम इसके आगे जाएं, अगर हम इस वेलोसिटी को तोड़ें, तो मैंने आपको याद करो when I took your differentiation, there is where I started with this thing. मैंने उस एग्जांपल को डिस्कस किया था, याद होगा आपको, एक जर्नी की बात की थी मैंने, एक बड़ी जर्नी जिसको हमने 2 घंटे में देखा। मान लो उस एग्जांपल को फिर से डिस्कस करते हैं, मान लेते हैं अगर बेटा मैं तुमसे पूछूं, for example let's discuss this illustration कि if I If I am moving let's say from Delhi, तो I am basically from Delhi, तो अपन मिलेंगे जब हमारा मिलना होगा एंड ऑफ द मंथ में, तो हम दिल्ली में मिलेंगे, दिल्ली में भी नहीं नोएडा में मिलेंगे, सर के ऑफिस में मिलेंगे। तो अगर मैं नोएडा से अपनी जर्नी स्टार्ट करता हूं 12 बजे, लेट से 12 बजे दिन में, if I start my journey on Noida expressway to Agra let's say, मान लो बेटा मैंने बता दिया आपको कि यहां से आगरा 250 किलोमीटर दूर है और मुझे 2.5 घंटे यहां से लगते हैं पहुंचने में, तो मैं 12 बजे यहां से चला और मैं 2:30 बजे वहां पहुंच गया। तो मुझे आप ये बताएं कि मेरी स्पीड क्या रही होगी, कॉमन सेंस से बताएं। 250 किलोमीटर 2.5 घंटे में, तो एक घंटे में कितना हुआ, 100 किलोमीटर। तो am I not travelling at 100 kilometre per hour? Yes I am. तो मैं कितने किलोमीटर पर आवर पे, मैंने क्या बोला, 12 बजे मैं चला, 2:30 बजे मैं पहुंच गया, 250 किलोमीटर पहुंच गया। मतलब मैं एक घंटे में 100 किलोमीटर चल रहा हूं, तो मैं कह सकता हूं कि भाई I have travelled at 100 kilometre per hour. बात यह समझ आ रही होगी आपको, लेकिन इसको ध्यान समझे। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि बताओ मेरी एग्जैक्टली वन ओ क्लॉक पे क्या स्पीड थी, एग्जैक्टली वन ओ क्लॉक पे क्या स्पीड थी, तो आप क्या कहेंगे? तो आप क्या कहेंगे? तो आप क्या कहेंगे? अगर मैं आपसे पूछूं तो कि एग्जैक्टली एक बजे आपकी वेलोसिटी क्या थी, तो बेटा पॉसिबिलिटी यह है कि एक बजे हो सकता है आप मूव ही ना कर रहे हो और एक बजे हो सकता है कि आप रुके हुए हो, हो सकता है आप एक बजे 80 की स्पीड पर गाड़ी चला रहे हो, हो सका, हो सकता है आप एक बजे 120 की स्पीड पर गाड़ी चला रहे हो। मतलब जो स्पीड हम पहले बता रहे थे 100 किलोमीटर पर आवर और जो स्पीड मैं एक्चुअली एक इंस्टेंट में पूछता हूं उसमें डिफरेंस होता था। वहां मैंने आपको बताया था कि चीजों को छोटा करना पड़ता है, टाइम इंटरवल को छोटा करना पड़ता है, और मैंने वहां पे इंस्टेंटेनियस चीज का बात किया था। मतलब, मतलब अगर मैं आपके बारे में बात करूं, अगर मैं बात करूं आपसे, तो स्पीड कुछ है वो दो टाइप की हो जाएगी। स्पीड जो है वो आपके पास ही नहीं, वेलोसिटी आपके पास दो टाइप की हो जाएगी। कौन कौन सी वेलोसिटी दो टाइप की हो जाएगी, ध्यान से देखना। एक वेलोसिटी आपके पास हो जाएगी एवरेज वेलोसिटी, ध्यान से समझना बेटा इसको, यहीं से सारा खेल क्योंकि पलटेगा। एक हो जाएगी आपकी एवरेज वेलोसिटी और दूसरी वेलोसिटी आपकी हो जाएगी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। कौन सी वेलोसिटी? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। अब ये क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया था ये क्या है, इसको हम बहुत ध्यान से समझेंगे, एक कर्व से समझने की कोशिश करेंगे। कौन सा कर्व? वही डिफरेंशिएशन कर्व। देखो ध्यान से, बस यहां से जो जर्नी स्टार्ट होगी ना, वो जर्नी कॉम्पिटिटिव जर्नी है। ध्यान से देखना, पूरा बोर्ड अब मैं जो भरने वाला हूं वो बोर्ड आपके बहुत काम का होगा। मान लेते हैं अब हम पहली बार इंट्रोड्यूस करते हैं कर्व आपके लिए, वो एक कर्व है, वो है डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व। कौन सा कर्व है वो? वो है डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व। ध्यान समझना, मान लो मैं यहां पे बेटा एक बॉडी लूं और कुछ ऐसे करके उसका डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व बना दूं। एक और चीज बताता हूं, क्योंकि वो डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व है तो आपको पता होगा पोजीशन टाइम कर्व भी है, क्योंकि वो पोजीशन जो थी वही उसकी क्या थी, पोजीशन ही उसकी डिस्प्लेसमेंट थी। कहां से? ओरिजिन से। तो अगर मैं बात करूं इस कर्व की, मान लो ये पॉइंट है जहां पे टाइम टी वन है और ये पॉइंट है मान लो जहां टाइम टी टू है। मान लो ये पॉइंट यहां पे लेता है आपकी डिस्प्लेसमेंट लेता है, मान लो वो डिस्प्लेसमेंट हमने एस से कही है तो उसको हम कह देते हैं एस वन।
और यहां पे मान लो वो डिस्प्लेसमेंट लेता है S2, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए। तो मुझे पता है जो एवरेज वेलोसिटी आएगी वो क्या आएगी, मैं इस तरीके से इक्वल टू लगा देता हूं नीचे, या फिर इस तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो एवरेज वेलोसिटी आएगी उसका फॉर्मूला क्या आएगा आपका, टोटल डिस्प्लेसमेंट, ध्यान से देख लेना, total displacement upon total time taken, upon total time taken. What is total displacement? Just ध्यान से देख लेना, total displacement is if let's say this is S2 position and this is S1 position, आप इनिशियली यहां थे तो आ जाएगा बेटा S2 minus S1 vector, क्या वो यही आ जाएगा? ऑल्दो यहां वेक्टर लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि वन डायमेंशन मोशन है, लेकिन फिर भी हम उसको फॉलो करेंगे। तो हमारा ये आ जाएगा, ध्यान से देख लेना, final position minus initial position upon total time, तो वो टाइम भी आ जाएगा आपका T2 minus T1, क्योंकि जो टाइम निकला है, आप इनिशियली तो यहां खड़े हुए थे, तो आपका जो टाइम निकला एक्चुअली वो कितना निकला है, T2 minus T1 निकला है। अब ये बात हो गई आगरा, जहां पे बज रहा था यहां पे 12 नोएडा में, और यहां बज रहा था 2:30। हम एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। जब मैंने आपसे पूछा एग्जैक्टली एक बजे कितना होगा, तो एक कुछ यहां बज रहे होंगे, एक कुछ यहां यहां बज रहे होंगे, मान लो यहां पे एक बज रहे हैं। अगर मैं सीधे इस पॉइंट की बात करूं या इस इंस्टेंट की बात करूं, तो इस इंस्टेंट पे क्या होगा, ध्यान समझना है, इस इंस्टेंट पे क्या होगा, इस इंस्टेंट पे, इस इंस्टेंट पे जो डिस्प्लेसमेंट होगी, जो डिस्प्लेसमेंट आपकी होगी वो क्या होगी, वो बहुत ही छोटी होगी, जो मैंने आपको differentiation के बेसिक्स में बताया था। मैंने आपको बताया था कि एक टाइम, एक पर्टिकुलर इंस्टेंट, एक बहुत छोटा इंटरवल ऑफ टाइम है। मैंने क्या बताया था आपको, ध्यान समझ लेना। मैंने बोला अगर मैं वन ओ क्लॉक बोल रहा हूं तो one o'clock just means that one o'clock से कुछ बहुत कम सेकंड पहले या बहुत कम सेकंड बाद जो टाइम है उसको हम उस टाइम का इंस्टेंट कहते हैं। उस टाइम के आसपास का क्या कहते हैं, इंस्टेंट कहते हैं। तो इंस्टेंट मतलब एक पर्टिकुलर टाइम नहीं होता, इंस्टेंट मतलब एक बहुत छोटा टाइम इंटरवल होता है। और वो बहुत छोटा टाइम इंटरवल कितना था, मैंने आपको बताया था, वो बहुत छोटा जो टाइम इंटरवल था उसको हमने क्या नाम दिया था, आप सभी को याद होगा, dt नाम दिया था। मैंने आपसे बोला था कि जब किसी भी चीज का बहुत छोटा इंस्टेंट या बहुत छोटा इंटरवल लिखना हो तो उसमें क्या लगा देते हैं, उसमें बहुत ही छोटा डी लगा देते हैं। छोटा डी मतलब एक बहुत छोटा इंस्टेंट, और उस dt टाइम में जो डिस्प्लेसमेंट हुई होगी, उस dt टाइम में जो डिस्प्लेसमेंट हुई होगी वो क्या हुई होगी, ds। मैं फिर से आपको क्लियर कर देता हूं मैं क्या बोल रहा हूं। जो आपसे पूछ रहा है एक बजे कितनी वेलोसिटी है, वो एक बजे बेटा कभी भी नहीं निकाल सकता। वो आपको यह पूछ रहा है कि उस एक बजे के थोड़ा सा पास, मतलब एक बजने के बाद, लेट्स से पॉइंट मैंने कितना बताया था याद है ना आपको, पॉइंट जीरो जीरो वन सेकंड के आगे या पॉइंट जीरो जीरो वन सेकंड के पीछे जो डिस्टेंस है वो कितने टाइम में ट्रेवल हो रही है भैया, जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितने टाइम में ट्रेवल होती है एक्चुअली में, that is called your instantaneous velocity. तो अगर मैं इसको अच्छे से लिखने की कोशिश करूं तो ये आ जाएगा आपका क्या, ये आ जाएगा delta S upon delta T. आप समझ गए होंगे डेल्टा मैंने क्यों लगाया, डेल्टा मतलब होता है लार्ज चेंज, उन बच्चों के लिए जिनके लिए थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है, तो डेल्टा मतलब होता है बेटा लार्ज चेंज यही चीज आप समझना, आप थोड़ी सी कोशिश करना, मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए मैथमेटिकली बहुत प्रॉब्लम ना कॉज करूं, लेकिन थोड़ा सा बेटा अगर सीख लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक कॉन्सेप्ट होता है, एक कॉन्सेप्ट होता है आपका बड़े इंटरवल से छोटे इंटरवल पे आने के लिए मैथमेटिक्स में, और वो कॉन्सेप्ट क्या होता है ध्यान से देखो। अगर तुम्हें लिखना है we instantaneous तो एक तरीके से तुम क्या करोगे, इसको याद रखने की जरूरत नहीं है, तुम सीधे फॉर्मूला याद रखना, लेकिन फिर भी एक बार देख सकते हैं। क्या देख सकते हैं आप, क्या करोगे, लिमिट लगा दोगे delta t tends to zero. आप क्या करने की कोशिश करोगे, इस बड़े डेल्टा टी को, इस बड़े चेंज को लिमिट करने की कोशिश करोगे कितना, जीरो की तरफ। सोचे जो डिफरेंस है टाइम का बहुत ही क्या हो जाए, छोटा। मैंने क्या बोला है, delta t equal to zero नहीं बोला, मैंने आपको इसका रीजन बताया था कि बेटा अगर मैं वन और टू की बात करूं नंबर लाइन पे, तो वन और टू के बीच में, वन और टू के बीच में कितने रियल नंबर होंगे, वन और टू के बीच में रियल नंबर होंगे आपके इनफाइनाइट। तो अगर आप वन और टू से अगर आप वन और टू से पहुंचने की कोशिश करेंगे वन से टू की तरफ, तो आपको कितने नंबर्स क्रॉस करने पड़ेंगे, इनफाइनाइट रियल नंबर क्रॉस करने पड़ेंगे, और उसमें इनफाइनाइट टाइम लग जाएगा। मतलब अगर हम किसी दो रियल नंबर्स के बीच में ट्रैवल करना चाहते हैं तो एक्चुअली में मैथमेटिकली डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के हिसाब से हम कभी भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर नहीं पहुंच सकते डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के हिसाब से। लेकिन लेकिन हमें पता है कि हम तो एक्चुअली में ट्रेवल कर जाते हैं। कैसे कर जाते हैं ध्यान समझना, वो इस तरीके से करते हैं। इसलिए हम बोलते हैं कि delta t is not equal to zero, delta t tends to zero. हम कोशिश करेंगे उसको छोटे से छोटा करने का, क्योंकि अगर आप समझ पा रहे होंगे, मैं आपको ऐसे बताता हूं, वन और टू के बीच में बेटा अगर रियल नंबर आप सोचेंगे रियल नंबर, तो one point one one, one point one one one, one point one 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 one, one point one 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 to infinity, all these lies between one and two. मतलब अगर वन और टू के बीच में ही इतने नंबर है तो आप तो उसके इंटरवल को छोटा करते करते कितना छोटा कर सकते हैं, इतना छोटा कर सकते हैं कि वो कभी जीरो भी ना हो। ऐसा भी होगा क्योंकि आप कितने भी छोटे इंटरवल में चले जाएं उसके आगे और one one one, two two two, three three लगा दें, वो छोटा होते जाएगा। मतलब इसलिए कॉन्सेप्ट होता है मैथमेटिक्स में, हम क्या करते हैं, हम इसी एवरेज वेलोसिटी में जो टाइम इंटरवल है उसको छोटा कर देंगे। मतलब हम एवरेज वेलोसिटी का ही टाइम इंटरवल छोटा कर देंगे। और देखो क्या होगा, ध्यान समझना, जब इस डेल्टा टी पे लिमिट लगती है तो मैंने आपको बताया था यही कन्वर्ट हो जाता है किसमें, जो डिस्प्लेसमेंट है वो कन्वर्ट हो जाती है डीएस में, और जो टाइम है वो कन्वर्ट हो जाता है डीटी में। यही तो मैंने आपको बताया था differentiation में। देखो अगर differentiation की फील है तो उसको यहां लगाना और कितना आसान हो जाती है चीजें। मैंने आपको बताया था कुछ नहीं होगा, ये टाइम इंटरवल जो डेल्टा टी था वो डीटी हो जाएगा और जो बड़ा डिस्प्लेसमेंट का इंटरवल था वो डीएस हो जाएगा। ये हुई आपकी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। और अब आ जाते हैं हमारे फोड़ू कॉन्सेप्ट से जो हमने सीखे थे। कौन से कॉन्सेप्ट जो हमने सीखे थे, कौन से कॉन्सेप्ट सीखे थे याद है ना? हमने सीखे थे भैया ग्राफ के कॉन्सेप्ट। ग्राफ के कॉन्सेप्ट क्या थे? ग्राफ के कॉन्सेप्ट थे, ध्यान से देख लेंगे। अब हम आ जाते हैं ग्राफ के कॉन्सेप्ट पे। हमने याद होगा differentiation में जाओ, अगर ये y है ये x है, चलो बता दो मुझे dy by D x क्या देगा?
आज से हमारी एप्लीकेशन ऑफ वो मैथमेटिकल टूल से स्टार्ट हो रही है। बता दो मुझे dy by dx क्या देगा। आपने याद होगा dy by dx आपको याद आ गया होगा, सभी को बात याद होगी सर स्लोप ऑफ टेंजेंट देगा, स्लोप ऑफ टेंजेंट देगा। और सर ये स्लोप ऑफ टेंजेंट कैसे आता है? ये सर टेन थीटा से आता है, ये टेन थीटा से आता है। अगर ध्यान से देखो तो इस कांस्टेंट में y किसको टेंड कर रहा है या y किसमें कन्वर्ट हो गया? डिस्प्लेसमेंट में। और x किसमें कन्वर्ट हो गया? टाइम में। मतलब क्या हो गया, ध्यान समझना, मतलब आपका ये चीज जो मैथमेटिक्स थी उसमें PHYSICS जुड़ गई, और इसके लेफ्ट में मतलब राइट में तो ये चीजें चली रही थी, जो dy by D x है वो ds by D T में चेंज हो गया, और किस्मत से ds by D T physics में किसके इक्वल कर दिया हमने? वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस के इक्वल कर दिया। मतलब हम कह सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व का differentiation जो कि उसके स्लोप ऑफ टेंजेंट के इक्वल होगा, जो कि उसके स्लोप ऑफ टेंजेंट के इक्वल होगा, जो कि टेन थीटा के भी इक्वल होगा, वो किसके इक्वल आ जाएगा? इंस्टेंटेनियस के। मतलब आज के बाद अब वहां से जर्नी स्टार्ट होगी। जब KINEMATICS का क्वेश्चन आए, जब KINEMATICS का क्वेश्चन आए और क्या क्वेश्चन आए कि उसमें चीजें पूछी वही velocity increasing, velocity decreasing, velocity positive, velocity negative, तो आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे, आप अपने differentiation वाले कॉन्सेप्ट पे जाएंगे और आप ये देखेंगे कि भैया उसका स्लोप ऑफ टेंजेंट मतलब differentiation मतलब ds by D T, जो कि PHYSICS में क्या होता है, v होता है, वो क्या है। जैसे अगर इसका इसमें तुम्हें बताना हो, ध्यान से बताओ मुझे, आराम सोचो कि मैं अगर यहां पे एक टेंजेंट बना दूं, ये जो एंगल है 90 छोटा या बड़ा? छोटा, तो टेन थीटा पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव? पॉजिटिव। मतलब टेन थीटा पॉजिटिव मतलब स्लोप ऑफ टेंजेंट पॉजिटिव, मतलब differentiation पॉजिटिव, मतलब ds by dt positive, मतलब वेलोसिटी पॉजिटिव। और वेलोसिटी पॉजिटिव का क्या मतलब हुआ भाई? वेलोसिटी पॉजिटिव मतलब डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव, मतलब बॉडी ओरिजिन से कहां जा रही है? दूर जा रही है। बहुत इंटरेस्टिंग बात समझ आ रही है, देखो बॉडी ओरिजिन से कहां जा रही है? दूर जा रही है। मतलब एक कंक्लूजन हमें समझ आई कि जब वेलोसिटी पॉजिटिव होती है तो body goes away, body goes away, goes away from origin. Origin से क्या होता है? दूर जाती है। मतलब अगर ये क्या हो जाए, अगर वेलोसिटी नेगेटिव हो जाए तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो रही होगी, सोचो। अगर वेलोसिटी नेगेटिव हो जाए तो इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव होगी। डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव का क्या मतलब भाई? वेक्टर है, वेक्टर में पॉजिटिव नेगेटिव क्या दिखाती है? उनकी डायरेक्शन दिखाती है। मतलब this is away from the origin. अगर वेलोसिटी नेगेटिव आ जाए इसका मतलब बॉडी इज कमिंग या बॉडी कमिंग टूवर्ड्स ओरिजिन। बड़ा सिंपल है, पॉजिटिव मतलब अवे, नेगेटिव मतलब टूवर्ड्स दी ओरिजिन। तो आपको इतनी बातें क्लियर हो गई वेलोसिटी को लेके। क्या क्लियर हो गया कि एवरेज वेलोसिटी होती है total displacement upon total time, instantaneous velocity होती है ds upon dt, और आपकी, आ, आपका ये आपका ग्राफ की अंडरस्टैंडिंग आपने यहाँ पे फिट कर दिया। देखो अपन को अब दो मिनट लगा, सोचो इतनी सारी बातें हमें क्लियर करने में दो मिनट, दो मिनट तीन मिनट से ज्यादा नहीं लगा, क्योंकि हमने differentiation में बहुत मेहनत ऑलरेडी कर ली है। तो ये आ गया आपका सारा का सारा कॉन्सेप्ट। तो आपको आज का क्या रखना है कि अब मैं इस कॉन्सेप्ट को, अब मैं एक्सपेक्ट करता हूं आप जनरलाइज कर पा रहे होंगे जनरली कि अब यहां वाई और एक्स के जो भी लिखा जाएगा, मान लो डिस्प्लेसमेंट टाइम हो गया तो हो गया क्या dy upon d x के D S upon d t. और भैया PHYSICS में d x upon d s upon d t क्या होता है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। मतलब जो मैथमेटिक्स वाली लाइन थी, जो मैथमेटिक्स वाली लाइन थी उसके लेफ्ट में PHYSICS और जोड़ देना है। तो differentiation क्या देता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट, मतलब कि क्या देता है tan थीटा। और यहां पे differentiation of s displacement with respect to time क्या दे रहा है, वेलोसिटी। मतलब डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व का, डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व का slope of tangent tan theta होता है, और वो किसके इक्वल होता है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के इक्वल होता है। मतलब जैसे ही आप इसका स्लोप निकालेंगे आपको समझ आएगा भैया इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आ गई। तुम खुद बताओ, देखो आगे मैं नहीं जा रहा हूं, तुम खुद यहां पे कॉमन सेंस से बताओ, आराम से कॉमन सेंस से बताओ, ये जो जब मैं आगे जाऊंगा तो बताओ स्लोप बढ़ेगा या कम होगा। तो देखो यहां पहले स्लोप ऐसा था, अब स्लोप ऐसा हो रहा है, स्लोप बढ़ रहा है कम हो रहा है, एंगल बढ़ रहा है तो स्लोप बढ़ रहा है, मतलब भैया स्लोप बढ़ रहा है मतलब वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है। क्या बात समझ आ रही है? देखो यही, देखो आगे का हमने कुछ नहीं पढ़ा अभी, अपनी हमने इंक्रीज डिक्रीज वेलोसिटी नहीं पढ़ी, लेकिन क्योंकि हमें differentiation आता है इसलिए हमें ये साथ आता है। और आपको समझ आ रहा हो क्यों जिसकी मैथ स्ट्रांग होती है उसके लिए KINEMATICS एक बहुत बेसिक इंटरटेनमेंट हो जाती है कि इसको मैथमेटिक्स वाला पार्ट आता है। आपके लिए भी हो जाएगी और आपके लिए हो रही होगी, उम्मीद करता हूं आपको differentiation से बहुत बेनिफिट हुआ होगा और उससे ये चीजें क्लियर हो रही होंगी। चलते हैं आगे। अब ध्यान से एक चीज समझना, कुछ बच्चों को ये डाउट हो रहा होगा कि सर आपने ये, तो देखो ध्यान से, ये जो कर्व है मैंने ये कभी नहीं लिया, मैंने क्या लिया है, हमेशा शॉर्टेस्ट पाथ लिया है। तो ये एक वैल्यू है, ये एक वैल्यू है, तो मैंने हमेशा उसकी स्ट्रेट लाइन पाथ लिया। आपको समझ आ रहा होगा क्योंकि ऑलरेडी पोजीशन है, पोजीशन में क्या करते हैं मैंने याद है ना, ओपी वेक्टर निकाल, पी क्यू वेक्टर निकाला था, वो क्या था, पहले वेक्टर माइनस दूसरा वेक्टर, पहले की पोजीशन माइनस दूसरे की पोजीशन। आते हैं नेक्स्ट टर्म पे, तो हमारी वेलोसिटी टर्म काफी अच्छे से क्लियर हो गई है, मुझे लगता है काफी सही तरीके से वेलोसिटी क्लियर हो गई है। अच्छा, अगर कभी वेलोसिटी से स्पीड निकालनी पड़ जाए तो एक छोटी सी बात याद रख लो, जो स्पीड होती है अगर ऐसा कभी हो जाए तो जो स्पीड होती है वो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी वेक्टर होता है। स्पीड क्या होती है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी वेक्टर होता है। अगर वेलोसिटी से स्पीड पूछ ली जाए तो मान लो वेलोसिटी दी है फाइव आई कैप, तो उसकी स्पीड कितनी होगी, फाइव। मान लो वेलोसिटी दी है four i cap plus three j cap, ये क्या हो गया sir, four i cap plus three j cap. आप तो सीधे टू डी में कूद गए, लेकिन टू डी में कूदने की क्या प्रॉब्लम है बताओ, इसका मैग्नीट्यूड क्या आएगा, under root three square plus four square, that is five. Five उसका मैग्नीट्यूड है, मतलब वो क्या है, स्पीड है।
अरे कोई प्रॉब्लम थोड़ी है यार, टू डी की प्रॉब्लम क्या है, वेक्टर आ गया तो क्या करा, वेक्टर पूरा का पूरा डाल दिया हमने KINEMATICS में, हमारा टू डी क्लियर है, हमारा टू डी ऑलरेडी क्लियर है। यही कॉन्फिडेंस कैरी करना होता है कि एक बार वेक्टर आ गया तो भैया टू डी तो आ ही गया ना। देखते हैं कैसे, और चलेंगे आगे धीरे धीरे। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्वांटिटी पे। तो हमारा स्पीड क्लियर हो गया, डिस्टेंस क्लियर हो गया, डिस्प्लेसमेंट क्लियर हो गया आई गेस। इसके बाद हम चलते हैं, अच्छा मैंने एक प्रॉब्लम लिख रखी है आपको यहां पे देने के लिए, तो एक प्रॉब्लम आप देखें, बहुत ही बेसिक सी प्रॉब्लम है, बहुत ही सिंपल सी प्रॉब्लम है। मैं थोड़ा सा स्पीड में आपको करके बताऊंगा सो that आप जब असाइनमेंट करें तो थोड़ी सी आपको फील आ जाए। एक सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा, मान लो मैं बोलता हूं यार कि जो डिस्प्लेसमेंट है किसी बॉडी की वो कुछ इस तरीके से दी, दी, दी हुई है, two T square plus three. मैंने आपसे पूछा, बहुत सिंपल सी चीज पूछी, मैंने बोला भैया मुझे यार एवरेज वेलोसिटी बता दो, एवरेज वेलोसिटी बता दो टी इक्वल टू जीरो से t equal to two second के बीच में। जब भी एवरेज बोलेगा तो एक टाइम इंटरवल देगा। और मैंने बोला भैया मुझे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बता दो t equal to three second पे। मैंने बोला भैया मुझे स्पीड भी बता देना, क्या बता देना, स्पीड भी बता देना। अच्छा ये किसकी इक्वेशन है, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है, याद रखना, ठीक है। स्पीड तो वैसे तुम बता ही दोगे कि डिस्टेंस से आ जाएगा, लेकिन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है, ये दोनों क्वेश्चंस है। अब देखेंगे जल्दी से इसको कैसे करेंगे। अगर मैं पूछता हूं एवरेज वेलोसिटी, तो एवरेज वेलोसिटी का पहले फॉर्मूला लिखो, क्या होता है, S two vector minus S one vector upon T two minus T one. भैया एस टू वेक्टर क्या होता है ध्यान समझ लेना, क्योंकि मैंने बोल रखा है ये मोशन इन वन डायमेंशन, तो इसका वेक्टर तो लेने की जरूरत ही नहीं क्योंकि सिंगल डायरेक्शन में होगी। तो आप फाइनल डिस्प्लेसमेंट निकाल लो माइनस इनिशियल डिस्प्लेसमेंट कर लो। याद है ना पी से क्यू के बीच में अपन ने माइनस करके निकाला था, तो फाइनल डिस्प्लेसमेंट कितनी आ जाएगी, ध्यान से देखो, टू इंटू टू का स्क्वायर फोर प्लस थ्री माइनस, क्योंकि मेरे को क्या करना है टू पे निकालनी है, माइनस वन पे निकालनी है, वन पे मतलब कि जीरो पे, वन पे मतलब क्या इनिशियल, इसका मतलब क्या फाइनल। ये मैंने टू और वन कहा हुआ है, ठीक है, ये भी फाइनल ये भी इनिशियल। अब फाइनल इनिशियल लिखेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जीरो पे निकालो, जीरो पे कितना आएगा थ्री अपॉन टाइम कितना निकला टू से जीरो में, बता दो टू सेकेंड, कितना आ गया ये, ये आ गया आपका, ये आ जाता है आपका फोर टू एट प्लस थ्री माइनस थ्री, ये आ गया एट बाई टू मतलब फोर मीटर पर सेकेंड। क्या आ गया फोर मीटर पर सेकेंड। भैया मीटर पर सेकेंड कैसे आया, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, डिस्प्लेसमेंट की यूनिट क्या है मीटर, और टाइम की यूनिट क्या है टी, तो displacement upon time metre per second. बात समझ आ रही है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वो है वी इंस्टेंटेनियस क्या होगा, वी इंस्टेंटेनियस क्या होगा, ध्यान से देखना। अब वी इंस्टेंटेनियस का फॉर्मूला लिखो, सबसे पहले दिमाग मत लगाओ, क्या लिखोगे, फॉर्मूला लिखोगे। फॉर्मूला कहता है भैया differentiation करो। अभी फॉर्मूला क्या कहता है differentiation, तो कुछ बच्चे क्या गलती करेंगे, पहले इसमें थ्री रख देंगे फिर differentiation करेंगे। एक बात बताओ, थ्री रख दो, चलो रख दो उसमें, थ्री थ्री नाइन, नाइन टू एटीन प्लस थ्री कितना हुआ इलेवन, इलेवन का differentiation कितना आएगा जीरो। मतलब क्या गलती कर रहे हैं, पहले वैल्यू रखना है फिर differentiation नहीं करना है, पहले differentiation करना है फिर वैल्यू रखनी है। तो पहले differentiation करो, आंसर आ जाएगा फोर टी प्लस थ्री का जीरो, आपको पता है, ये differentiation हो गया। अब आप क्या करेंगे, आपकी जनरल इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आ गई। आप क्या करेंगे, आप v इंस्टेंटेनियस ब्रैकेट में लिखेंगे t इक्वल टू थ्री, और अब रख देंगे कितना आ जाएगा, फोर इंटू थ्री कितना आ गया, ट्वेल्व। कितना आ गया, twelve metre per second. Although assuming कि ये मीटर में होगा, ऐसा यूनिट में होगा। क्या ये बात समझ आ रही है? इस तरीके से एवरेज और इंस्टेंटेनियस के क्वेश्चंस आपको बनाने हैं। अब आते हैं हम आप, आपकी लास्ट, देखो इस हिसाब से चलते हैं ना तो काफी चीजें अपने आप ही स्पीड से खत्म हो जाती हैं अगर आप क्रिस्प एंड क्लियर हो कॉन्सेप्ट्स को लेके। तो अब हम चल रहे हैं किस पे, अब हम चल रहे हैं अपने नेक्स्ट और लास्ट पार्ट पे, टर्म्स लेवल पे, फिर आएंगे धीरे धीरे क्वेश्चन लेवल पे। लास्ट पार्ट क्या था आपका, मैंने आपको बताया था। यहां पे हमारे हिसाब से I guess we have done with what, we have done with We are done with displacement, distance, velocity, and we are done with one question. Now we will start. जो हमें start करना है वो है आपका last topic या last बात, वो है आपका acceleration. अब ये बहुत ही important बात है यहाँ पे, बहुत ही खतरनाक बात है यहाँ पे, और इसको बहुत ही सही तरीके से हमें देखना होगा और फिर इसकी डेप्थ को टच करना होगा। अभी क्या हो रहा है, मैं आपको एक जेन्युइन बात बताता हूं। क्या होता है ना, NEET वालों के लिए क्या है, हर चीज को ना एक दायरे में रख के पढ़ाना पड़ता है। दायरा मतलब ऐसा है कि उस दायरे के बारे में हमें तो नॉलेज है लेकिन आपको नहीं है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं कि उस दायरे को खुद ही मेंटेन कर रहे हैं और चीजों को लिमिटेड रख के बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स की तरफ जा रहे हैं। क्योंकि आपको यह बेसिक पता है बेटा यार, देखो KINEMATICS सेम आप भी पढ़ते हैं, सेम एक JEE मेंस वाला बच्चा भी पढ़ता है और एक आईआईटी देने वाला बच्चा भी पढ़ता है। क्या डिफरेंस होता होगा सोचो, डिफरेंस कॉन्सेप्ट्स में इतना नहीं होता यार बेटा, डिफरेंस होता है उसके एप्लीकेशन में, उसके क्वेश्चंस में। एक्चुअल बात आपको बताऊं तो थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट में भी ऊपर नीचे होता है, थोड़ी डेप्थ ऑफ नॉलेज में भी होती है, थोड़ी डेप्थ ऑफ कॉन्सेप्ट में भी होता है डिफरेंस, लेकिन इतना मेजर डिफरेंस नहीं होता जितना उनकी एप्लीकेशन में होता है। तो मैं कोशिश हमेशा ये करता हूं कि वो जो आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दूं वो somewhere related to NEET, AIIMS और जिपमर का लेवल हो। कहीं ना कहीं मैं कभी-कभी आपके साथ थोड़ा बुरा कर देता हूं और JEE मेंस लेवल के क्वेश्चन भी देता हूं, लेकिन वो आपके बेनिफिट के लिए है। मैं देख रहा हूं अगर बच्चे बेटा जिस हिसाब से मैं असाइनमेंट दे रहा हूं ना, आपको ये मान के चलो मैं आपको ले जा रहा हूं फोर्टी प्लस की तरफ, और मेरा जो बच्चा सही भाग रहा है वो फोर्टी फाइव भी उड़ाएगा, याद रखना। तो मैं जैसे देख रहा हूं बच्चे constantly forty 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 they are scoring, तो उस हिसाब से हम अभी सही चल रहे हैं, बहुत बढ़िया चल रहे हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पार्ट पे, जिसपे हमारा कहना है acceleration. अब acceleration भी ध्यान से देखो, अब मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दिखाता हूं, आप समझ जाएंगे कि क्या मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूं। पहले acceleration क्या है तो आपको पता है, अभी इसी क्वेश्चन में याद करो स्लोप बढ़ने लगा था तो वेलोसिटी क्या हो रही थी, इंक्रीज हो रही थी। मतलब there are types of question इसमें वेलोसिटी इंक्रीज या डिक्रीज हो सकती है। लेकिन उसके पहले बेटा अगर आप एक बड़े टाइम इंटरवल में, मतलब अगर लॉजिकली या कॉमन सेंस से देखें तो what is acceleration? Acceleration is a term related to change in velocity. It is again change in velocity upon change in time. अगर लेमैन बेसिक भाषा में बोले, मतलब अगर सेंस हमें सेट करना हो तो हम क्या बोलेंगे भैया, change in velocity and change in time. अब ध्यान समझना, अगर इस चेंज इन टाइम को देखें तो फिर से दो टाइप का हो सकता है, बड़ा चेंज इन टाइम और छोटा चेंज इन टाइम, वही एवरेज और इंस्टेंटेनियस। तो एक आपका हो सकता है एवरेज acceleration, क्या हो सकता है, एवरेज acceleration और एक आपका हो सकता है इंस्टेंटेनियस Acceleration। क्या हो सकता है? इंस्टेंटेनियस Acceleration। दो चीजें निकल के आ सकती हैं। तो ध्यान से समझना, एवरेज Acceleration में क्या होगा, बहुत ही सिंपल है यार। एवरेज Acceleration होगा टोटल चेंज इन वेलोसिटी, मतलब delta v upon delta t. How simple is this? It is very simple. How can we elaborate this? This can be elaborated as v final minus v initial upon delta t. भैया final velocity minus initial velocity upon change in time क्या हो जाएगा आपका? एवरेज Acceleration हो जाएगा। वहीं पे आप कह सकते हैं क्या, ध्यान से देखना, वहीं पे आप कह सकते हैं ये कि इंस्टेंटेनियस Acceleration क्या हो जाएगा, तो ए इंस्टेंटेनियस हो जाएगा, इसी चेंज को छोटा कर दो, वो हो जाएगा dv अपॉन dt। क्या हो जाएगा? dv अपॉन dt। तो यहां पे ये चीज हो जाएगी, बहुत ही सिंपल है, यहां पे ये चीज हो जाएगी क्या, यहां पे ये चीज हो जाएगी आपकी बहुत ही सिंपल, एक तरीके से differentiation of velocity with respect to time. अगर मैं लिख भी दूं इसको तो differentiation of velocity with respect to time. उड़ाते हैं इसको ग्राफ के लेवल पे, क्योंकि मेजरली आपको पता है ग्राफ ही वो चीज है जो सारी कुछ चीजों को चेंज करती है। तो ध्यान से देखो यहाँ differentiation v और t का हो रहा है, मतलब पहले हम vt ग्राफ को देखेंगे, फिर हम st ग्राफ से भी a पे पहुंचेंगे। एक बच्ची का क्वेश्चन था, मेरे को याद है differentiation में, सर st ग्राफ से Acceleration पे कैसे पहुंचते हैं बेटा, अब पता चलेगा। तो सबसे पहले लेकिन हमारा जो रिलेवेंट ग्राफ है वो vt कर्व है, तो हम vt कर्व लेते हैं और देखते हैं कि यहां पे वो बातें कौन सी चल रही हैं। तो अगर हम एक vt कर्व लें, वेलोसिटी टाइम कर्व, और फिर से उसको प्लॉट करें कुछ इस तरीके से, मान लेते हैं, तो ये हो गया आपका T1, मैं सिर्फ दिखाना चाहता हूं कुछ बातें। ये हो गया आपका T2, ये हो गई आपकी V इनिशियल और ये आपकी हो गई V फाइनल, कुछ ऐसा है ना। तो आपको पता है ये जो ये जो इंटरवल है इसको हम बोलेंगे डेल्टा टी, और ये जो चेंज इन वेलोसिटी इसको हम बोलेंगे डेल्टा वी। ये तो आपको समझ आ ही रहा होगा। तो आपको समझ आ गया कि सर एवरेज Acceleration किसको बोलते हैं, total change in velocity upon total change in time को। और आपको पता है जब मैं इसको छोटा करूंगा तो इंटरवल कितना हो जाएगा dt, और इसके अंदर जो चेंज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा dv। मतलब मैंने आपको सिखाया था कि इसका स्लोप, मतलब ए इंस्टेंटेनियस होता है आपका small change in velocity upon small change in time, जो कि मैथमेटिक्स में क्या होता है dy अपॉन dx, मतलब ये क्या होगा, इसका स्लोप ऑफ टेंजेंट भी होगा। Slope of tangent of what, tangent of VT curve. VT curve में अगर आप एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं और उसका स्लोप निकालते हैं, जो स्लोप इक्वल होता है tan थीटा के, तो वो स्लोप अपने आप क्या दे देता है, Acceleration दे देता है। यही तो आपको सीखना था, यही तो आपको कनेक्ट करना सीखना है कि भैया इतना पार्ट तो पढ़ लिया था, अब उसमें छोटी सी फॉर्मूले को और जोड़ देना है कि भैया अगर y v हो जाए और x t हो जाए तो आपका वही लेफ्ट वाले में फिजिकली वो क्या हो जाता है, Acceleration हो जाता है। अब आप खुद बताओ, आराम से सोचो, इस कर्व में सोचो जो Acceleration है वो बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा या कांस्टेंट है, मतलब बढ़ रहा है, कम हो रहा है या कांस्टेंट है। तीन क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लिया, बताओ जरा आप।
सोच के देखो अपने माइंड में, तो मैं बता देता हूं। देखो यार इसका एंगल, इसका एंगल देखो बढ़ रहा है, देखो इधर एंगल, इधर एंगल, इधर एंगल, एंगल बढ़ रहा है, मतलब टेन थीटा बढ़ रहा है, मतलब Acceleration बढ़ रहा है। मतलब ये कैसा क्वेश्चन हो गया जिसमें Acceleration भी चेंज हो रहा है, मतलब Acceleration भी तो कांस्टेंट और चेंज हो सकता है, जैसे वेलोसिटी कांस्टेंट और चेंज हो सकती थी, याद है ना। तो अभी आएंगे नेक्स्ट उसमें, जब Acceleration चेंज होगा या वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, वेलोसिटी चेंज होगी, फिर वेलोसिटी चेंज होना मतलब Acceleration आना। अब Acceleration में भी दो हो गए, जब Acceleration सेम है और Acceleration भी चेंज हो रहा है, मतलब वेलोसिटी का चेंज कांस्टेंट है या वेलोसिटी का चेंज भी नॉन यूनिफॉर्म है, उस पर हम अभी नेक्स्ट में आने वाले हैं, ध्यान से देखना। इतनी बात क्लियर हो गई, बात समझ आ गई। अगर मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं, अच्छा अभी हम रिवर्स चीजें भी सीखेंगे, जब हम इक्वेशन दी होगी ग्राफ बनाने भी सीखेंगे, इसलिए मैंने आपको ग्राफ भी बताया। मैंने एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया, मान लो मैंने बोला s is equal to two t square plus three, तुम तो यही बता दो पहले मुझे कॉमन सेंस है कि एस और टी का कर्व कैसे बनेगा, या आ, चलो बताओ एस टी का कर्व कैसे बनेगा। सभी को दिख रहा होगा y square proportional to x किसकी तरफ खुलेगा, एस की तरफ खुलेगा। बहुत बढ़िया, एस की तरफ खुल गया, कुछ ऐसा बनेगा। नेगेटिव में क्यों नहीं बनाया, क्योंकि negative time is not significant, time negative नहीं हो सकता, तो कभी भी ग्राफ में नेगेटिव टाइम हो बता देना वो गलत ग्राफ है, ठीक है। तो मैंने बोला भैया सबसे पहले इसका क्या निकालो, आप वेलोसिटी निकालो, तो आप क्या करेंगे, ds बाई डी टी कर देंगे जनरल वेलोसिटी निकालने के लिए, क्या आ जाएगा फोर टी। अब मैंने बोला इसका Acceleration निकालो, आप क्या करेंगे, ध्यान से देख लेना, आप करेंगे फोर, क्योंकि आप क्या करेंगे डीवी बाई डी टी, और आपको पता है इसका क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। आप ध्यान से देखो एक चीज, इंपॉर्टेंट चीज देखो कि यहां पे Acceleration क्या आया, कांस्टेंट आया। अगर मैं आपको कहता, अगर मैं आपको कहता s s equal to two t की पावर थ्री है, तो v कितना आता बताओ, D S by D T, अभी बताया था मैंने आपको, आ जाएगा सिक्स टी। ए कितना आ जाएगा, dv by D T, इसका भी differentiation कर दो, कितना जाएगा सिक्स, नहीं ये क्या हो गया थ्री टी स्क्वायर हो जाएगा, और ये कितना जाएगा ट्वेल्व टी। दोनों में डिफरेंस देखो, दोनों में डिफरेंस देखो, इसमें Acceleration कांस्टेंट है, इसमें Acceleration वेरिएबल है, तो इन इस हिसाब से क्वेश्चंस चेंज होते जाते हैं। अगर मैं आपको इसमें बोलता भैया एवरेज Acceleration निकालो, तो क्या करते हैं, पहले वेलोसिटी के क्वेश्चन निकालते और एवरेज Acceleration का फॉर्मूला क्या होता है, v final minus v initial. तो एक सिंपल सा क्वेश्चन इसी में जोड़ देते हैं, पहले मैं इसको रब कर देता हूं, यहाँ पे ये वाली चीज रब कर देता हूं जो आपको याद हो गई है अब, और धीरे धीरे मैं कुछ Graphs को भी लूंगा, लेकिन पहले पहले इसको यहां पे खत्म करते हैं, फिर हम Graphs को भी लेंगे। हमें एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया हुआ है कि s equal to s equal to two t square plus three t three है, तो बताएं क्या बताना है, पहले तो average velocity t equal to two से t इक्वल टू फोर में, बहुत आराम से बता दोगे क्या भाई, s final minus s initial upon t final minus t initial, क्या आ जाएगा s फाइनल रख दो इसमें, फोर फोर जा sixteen into two thirty two plus three thirty five minus two two जा फोर टू जा eight plus three eleven upon time कितना निकला टू, जो भी आंसर आएगा वो आ जाएगा। प्रॉब्लम यहां नहीं थी। अब वो पूछता है बताओ एवरेज acceleration क्या होगा। आपको पता है भैया वो तो v final minus v initial upon t final minus t initial होता है, तो इसका मतलब v की इक्वेशन चाहिए। तो पहले v की इक्वेशन निकालेंगे। V की इक्वेशन मतलब v की इक्वेशन जनरल वाली, तो जनरल मतलब इंस्टेंटेनियस, मतलब v general मतलब क्या होता है, v general मतलब इंस्टेंटेनियस होता है, इस बात को याद रख लें। तो क्या करेंगे, ध्यान से देख लें, v is equal to ds by dt, करें इसका differentiation, कितना आ गया 4t। और अब आ जाएं इस v को यहां पे, क्योंकि देखो यही तो है जो टाइम के साथ चेंज हो रहा है। तो v final क्या है, v final है 4 सेकंड, तो 4 4 जा 16 माइनस v initial कितना आएगा, 4 2 जा 8 अपॉन 4 माइनस 2 2, कितना आ गया आपका 16 minus 8 8 upon 2 4, 4 metre per second square. Per second square क्यों आया, क्योंकि इसमें आता है metre per second upon second, metre per second तो वेलोसिटी की यूनिट डिवाइड बाय सेकंड करोगे तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। अभी मैं सब बेसिक बातें बताऊंगा, यूनिट कैसे कन्वर्ट करते हैं, बेसिक बेसिक चीजें अभी बताऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको ये बता रहा हूं कि differentiation का कितना इंपॉर्टेंट यूज है। अब सोचो, चलो एक बहुत ही नेक्स्ट लेवल चीज पे ले जाता हूं तुम्हें। वो बोलेगा भैया ये एस टी कर्व है, ये एस टी कर्व है, इसका भैया तुम हमें वीटी कर्व बना दो। क्या बना दो, वीटी कर्व बना दो। क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था जब भी कर्व बनानी है तो सबसे पहले एक इक्वेशन सोचनी पड़ेगी, उसी के हिसाब से तो कर्व बनाओगे। देखो यहां पे वेलोसिटी और टाइम में एक इक्वेशन दिख रही है, चलो बता दो कॉमन सेंस है कि कर्व क्या बनेगा। तो सभी को समझ आ गया होगा v proportional to t, sir straight line बनेगा क्योंकि यहां तो सी भी नहीं है, और सर 4 तो पॉजिटिव है। देखो this is what it is, when you know graphs you are very close to the top most concepts of kinematics, you are able to draw the graphs. अब मैंने बोला ए टी कर्व बना दो, तो जब मैं कर्व बोलूं तो क्या निकालना है इक्वेशन बताओ। ए और टी में तो कोई इक्वेशन नहीं दिख रही, तो भैया निकाल लेते हैं कैसे, जनरल इक्वेशन मतलब कि इंस्टेंटेनियस, तो dv by D T, कौन सा v को डिफरेंशिएट करोगे जो टाइम वाला है, तो 4t का differentiation 4। चलो बताओ a is equal to 4 है, क्या टाइम पे वेरी कर रहा है? नहीं कर रहा, तो भैया a is equal to 4 क्या है, कांस्टेंट लाइन खींच दो 4 पे, लो a is equal to 4। क्या बनाना सीख गए, क्योंकि हमने ग्राफ पढ़ा है तो हम ये भी बनाना सीख जाएंगे। Don't worry, I will give you few question जिससे अपने आप आप इन चीजों को ग्रास्प कर लेंगे। तो आज आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे, तो आज दो ही पार्ट और कवर करेंगे। आज हम बात करेंगे acceleration में कुछ और, और थोड़ी सी Graphs पे बात करेंगे, सारे Graphs आपको बताऊंगा, थोड़े कन्वर्जन्स आपको बताऊंगा। उसके बाद हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में जाएंगे तो वहां पे हम मोशन अंडर ग्रेविटी, थोड़ा सा नॉन यूनिफॉर्म acceleration, वो सब भी पढ़ेंगे। यहां पे हम क्या देख रहे हैं, तो हमें ये तो समझ आ ही गया कि acceleration एवरेज और इंस्टेंटेनियस होता है। हमें दूसरी चीज भी समझ आ गई कि जो acceleration होता है वो दो टाइप का हो सकता है, ए कांस्टेंट हो सकता है, अभी मैंने आपको बताया था, और ए वेरिएबल हो सकता है। मतलब जो रेट ऑफ चेंज है, इसका मतलब क्या, rate of change of v कांस्टेंट हो सकती है और rate of change of v भी वेरिएबल हो सकती है। कैसी हो सकती है? वेरिएबल हो सकती है। यह बात आपको समझ आ रही होगी। अब इस हिसाब से क्वेश्चन कहा जाता है, तो जब मान लेते हैं तो उन बच्चों के लिए, क्योंकि बेसिक है तो बता देता हूं इसका मतलब क्या है। ए एक कांस्टेंट हो गया, ए एक कांस्टेंट हो गया, इसका मतलब क्या, हम ए को क्या लिख सकते हैं, dv by D T. अगर मैं बहुत ही बेसिक चीज को टच करूं तो ए को हम लिख सकते हैं dv by D T और ये हो जाएगा k, और जब हम इसको यहां ले जाएंगे तो क्या होगा, तो ये मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूं बेसिक प्रूफ, जिनको जो 11th क्लास में भी इस चीज को समझना चाहते हैं, 11th क्लास के लेवल पर समझना चाहते हैं, तो एक बार देख लें बेटा। जब भी acceleration कांस्टेंट दिया तो आप क्या करेंगे, acceleration की वैल्यू लिख देंगे, क्योंकि जनरली वही लिख दी हुई है, तो कितना आ जाएगा वो। तो पहले मैं किसको डिस्कस कर रहा हूं, चलो मैं यहाँ पे आपको सेपरेटली बता देता हूं, इसको सेपरेटली डिस्कस करते हैं, हम इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो पहले हम डिस्कस करते हैं when a is constant। इसकी पूरी स्टडी आज करके खत्म करेंगे कि a कांस्टेंट रहता है तो क्या क्या बातें होती हैं। ध्यान समझना, मैंने क्या बोला, a कांस्टेंट, a कांस्टेंट का ग्राफ, a कांस्टेंट की बातें, सारी की चीजें समझ आएंगी आपको। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, 99% क्वेश्चन तो इससे ही आएगा, 1% पॉसिबिलिटी किसके बाद वाले से है। बहुत सिंपल है, बाद वाला और आसान है। A कांस्टेंट, ए कांस्टेंट का मतलब ए लेट से मैं अज्यूम कर लेता हूं के, जो एक, एक न्यूमेरिक कांस्टेंट है। मुझे पता है ए इज इक्वल टू क्या होता है, मैंने अभी बताया आपको dv by dt, rate of change of velocity. आप dv यहीं रखें, dt यहां ले जाएं और k यहीं रखें। अब ध्यान समझना, अब ये थोड़ी सी चीजें निकल के आ रही हैं जो आप लोगों को सीखनी जरूरी है। मैंने क्या किया, मेरे को पता था मैं इससे आगे नहीं बढ़ सकता था, तो मैंने जो भी इक्वेशन मुझे समझ आई, भैया v मुझे निकालना है तो v और a में जो इक्वेशन समझ आई उसे मैंने लिख लिया और मैंने उसको आगे सॉल्व किया। मैं यहां आ गया। अब इस स्टेप पे जब भी आओ लाइफ में याद रखना आज के बाद, क्योंकि बहुत जरूरी है, उन प्लस माइनस सेवन क्वेश्चन मतलब थर्टी फाइव थर्टी सिक्स क्वेश्चन तक आप पहुंच जाएंगे बेसिक चीजों को करके, लेकिन उसके ऊपर की उसके ऊपर के लिए मैथमेटिक्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो क्या करना है, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से इसको मल्टीप्लाई करना है और इसके बाद एक स्टेप लेना है, वो है इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। क्या स्टेप लेना है, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। जो integration पढ़ा है ना उसका देखो क्या यूज आएगा, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। और एक बहुत नेक्स्ट लेवल चीज समझ आने वाली है अभी यहाँ पे, इससे बहुत बढ़िया चीज समझ आने वाली है। अभी देखो तुम क्या समझ आएगा। आप देखेंगे, एक काम करते हैं, इसको ना अभी ए ही लिखते हैं, ए मतलब acceleration रहने देते हैं, आखिरी में के रख देंगे, ठीक है, क्योंकि वो कांस्टेंट है ना, उसको आखिरी में के रख देंगे। ध्यान से देखना, मैंने लिखा integration dv is equal to integration A d t. ओहो, ये तो integration आ गया, मतलब एक रिवर्स कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे अभी, एक छोटी सी रिवर्स चीज देखें, ऐसी तो पढ़ना होता है यार। जब हम यहां पहुंचे ना, इसको कहीं कहीं तोड़ दो, क्या तोड़ना है देखो यहां पे ध्यान से देखना, अब थोड़ा सा ना ध्यान से देखना, आराम से ऑब्जर्व करना मैंने क्या बोल रहा हूं। पहले मैंने बोला भैया वीटी कर्व है, मैंने क्या बोला वीटी कर्व है, तो मैंने अभी सिखाया a is equal to dv by d t. तो v और t में क्या रिलेशन है, differentiation, ये क्या देता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट। बहुत ही बढ़िया बात।
है ना, स्लोप ऑफ टेंजेंट या टेन थीटा, है ना, टेंजेंट या टेन थीटा। ये बात समझ आ गई। अब मैं बोलता हूं एटी कर्व है, मैं क्या बोलता हूं, एटी कर्व है और ये ग्राफ है, ध्यान समझना, ध्यान समझना। और यहां देखो integration A D T, integration Y D X क्या देगा, एरिया अंडर एडीटी क्या देगा, integration A D T, integration Y D X, Y D X A D T क्या देगा, area under the curve, area under curve. और PHYSICS में वो क्या दे रहा है, डीवी, चेंज इन वेलोसिटी। मतलब वेलोसिटी टाइम कर्व का स्लोप acceleration देता है और acceleration टाइम कर्व का क्लो-, का एरिया वेलोसिटी देता है। देखो बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है, अगर वीटी कर्व दिया हो, वीटी कर्व दिया हो उसका differentiation मतलब उसका स्लोप ए देता है, और अगर एटी कर्व दिया हो तो उसका integration मतलब एरिया we देता है। और कौन सा वी देता है अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने आपको सिखाया था, यहां पे क्या है, वन है, वन का integration क्या होता है बताओ, के का integration के एक्स, तो वन का मतलब टू का integration क्या आएगा टू एक्स, वन का integration क्या आएगा वन एक्स, तो यहां जाएगा v। और इनिशियल वेलोसिटी क्या मान लेते हैं u, और फाइनल वेलोसिटी क्या मान लेते हैं v। ये क्या हो गई, इसकी लिमिट हो गई, इनिशियल लिमिट और फाइनल लिमिट। और यहां पे लिमिट किसकी रखेंगे तो देखो acceleration कांस्टेंट है, वो क्या हो जाएगा, मैंने बताया था integration से बाहर आ जाएगा और अंदर क्या आएगा टाइम, तो टाइम की लिमिट रख दो जीरो से लेकर टी, क्या आ जाएगा बेटा देखो इसकी लिमिट रखो, मैंने आपको सिखाया था इसकी लिमिट रखो यू से वी, और ये ए बाहर आ गया, अंदर आ गया dt जीरो से टी, इसकी upper limit minus lower limit आपकी आ गई ए टी, सीधे लिमिट रखोगे आ जाएगा आपका फॉर्मूला आ गया v equal to U plus A T. अगर मैं आपसे यही पूछूं, अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि कांस्टेंट acceleration में वीटी कर्व कैसा बनता है, तो आप जब इक्वेशन सोचेंगे कांस्टेंट acceleration की, तो मैं आपको अभी सारी क्वेश्चन बना के बताऊंगा कांस्टेंट acceleration के लिए। ये वाला कॉन्सेप्ट समझ आ गया, इसको मैं एक्सक्लूसिवली भी बाद में बताऊंगा जब हम Graphs डिस्कस करेंगे। अभी मैं थोड़ा सा इसलिए टच कर रहा था कि यहीं कहीं अगर Graphs कर जाओ तो बहुत बढ़िया है। तो कांस्टेंट acceleration में एक तो इक्वेशन ये आ गई, आपको दूसरी और तीसरी इक्वेशन कैसे निकालनी है। अब v को क्या रख दोगे बताओ, v को क्या रख दोगे, ds by D T रख दोगे, क्या रख दोगे, ds by D T। लेकिन आपको पता है, अब मेरे को अब समझ आ गया ना, इसके बेसिक्स कर लोगे ना, ये आपने 11th क्लास में किए हुए हैं बेसिक्स। मैं सीधे आपको काम की इक्वेशंस लिखता हूं। पहली इक्वेशन ये आ गई, कब, जब acceleration कांस्टेंट है। दूसरी इक्वेशन आप डायरेक्ट लिखो, वो आ जाएगी s is equal to U T plus half A T square, जहां पे acceleration फिर बोल रहा हूं क्या है, कांस्टेंट। तीसरी इक्वेशन आप लिखो, वो आ जाएगी v square is equal to U square plus two A S. और चौथी क्वेश्चन भी लिख ही लो, चौथी क्वेश्चन देखी नहीं होगी, लेकिन आज एक ऐसी क्वेश्चन लो जहां पे आप देखोगे डायरेक्ट क्वेश्चन इस इक्वेशन से आता है, that is called fourth equation of motion. That equation is What? S is equal to U plus V upon 2 into T. Very good equation. Question comes directly from this equation. आपने तीन इक्वेशन पढ़ी होगी, देखें ध्यान से, यहाँ पे V U A T में रिलेशन है, यहाँ पे S U A T में रिलेशन है, यहाँ पे V U A S में रिलेशन है, यहाँ पे S U V T में रिलेशन है, यहाँ पे A नहीं है, इसमें, इसमें S नहीं है, इसमें V नहीं है, इसमें T नहीं है, इसमें A नहीं है। चार वेरिएबल की चार इक्वेशंस बनती हैं एक्चुअली में, जो आप मिस कर जाते हैं लास्ट फोर्थ इक्वेशन। अगर मैं ये बोल दूं भैया इन सबके मुझे ग्राफ चाहिए, आप तो कांस्टेंट Acceleration के सारे ग्राफ बना दो, S T V T A T। पहले ए टी बना लें क्योंकि Acceleration कांस्टेंट है, तो बताओ ए टी कर्व कैसे बनेगा? Acceleration कांस्टेंट है, कांस्टेंट मतलब कि कांस्टेंट, तो कांस्टेंट मतलब कांस्टेंट, कुछ भी बन गया भैया, कांस्टेंट Acceleration है, सिंगल लाइन खींच दी। वी टी कर्व कैसे बनेगा? कांस्टेंट Acceleration का वी टी कर्व के लिए क्या सोचोगे? पहले एक इक्वेशन सोचोगे, मैंने अभी बताया भैया, देखो ये तो दिख रही इक्वेशन, बता दो वी और टी में क्या रिलेशन आ रहा दिख रहा है, v और पावर वन, तो क्या बनेगी? स्ट्रेट लाइन बनेगी। और ये देखो यही तो है वो y equal to m x plus c, देखो इसलिए तो सिखाया है, ये हो गया y m x, ये x एक्सिस पर रखा हुआ है, प्लस c। लो बता दो क्या बनेगी। बहुत बढ़िया, तो बच्चे गैस कर गए होंगे। अगर मैं यहां पे v और यहां t रखता हूं और अपनी स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करता हूं तो क्या बन गया? कुछ ऐसा बन गया। ये मैंने कैसे बनाए? स्लोप को मुझे पता है पॉजिटिव रखना था तो ये स्लोप पॉजिटिव रख गया। देखो यहीं पे याद है ना तुम्हें, ग्राफ में आया था, अगर ए नेगेटिव होगा तो क्या आ जाएगा बताओ जरा, खुद बताओ, तो ग्राफ ऐसा बन जाएगा। मतलब ये किसके लिए बन गया, ध्यान समझना, ए पॉजिटिव के लिए। किसके लिए बन गया? ए पॉजिटिव के लिए। अगर ए नेगेटिव होता तो क्या होता? कुछ ऐसा बन जाता, कुछ यू बन जाता आपका, टाइम तो नेगेटिव होगा नहीं तो कुछ यू बन जाएगा। क्या ये बात समझ आ रही है? सी पॉजिटिव ए नेगेटिव, तो ये बन गया। ये वीटी कर्व किसके लिए बना? जब ए नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है। मैंने बताया था आपको यू का इसमें कोई फर्क नहीं होता। यू का फर्क कैसे होता है? अगर सॉरी you का फर्क इधर बोल रहा हूं मैं, यू अगर प्लस है तो ऊपर, यू अगर माइनस है तो नीचे। कैसे नीचे? देखो t इक्वल टू जीरो रखो तो देखो मैं यहां पे बता देता हूं, ये भी u ग्रेटर देन जीरो के लिए है, ये भी u ग्रेटर देन जीरो के लिए है। सारे ग्राफ यहीं खत्म कर देता हूं आपके बेसिक बेसिक। हर चीज मैं क्यों ऐसे टच करता हूं? क्योंकि जरूरी है इसको इस तरीके से देखना, आपको उसी समय पर सारी चीजें समझ आनी चाहिए। अगर u नेगेटिव हो जाए, ध्यान समझ आई मैंने क्या बताया, a positive a negative, u को हमेशा पॉजिटिव रखा है। अगर मैं बात कर दूं आपकी सेम वीटी कर्व, अब ए को कर लेते हैं क्या पॉजिटिव, लेकिन यू को कर लेते हैं नेगेटिव। U ग्रेटर देन जीरो के लिए तो हो गया, यू को कर लेते हैं नेगेटिव। ध्यान से देखना, यू नेगेटिव करूंगा तो बेटा इंटरसेप्ट नेगेटिव में चले जाएगा, तो क्या होगा, नेगेटिव में इंटरसेप्ट और ए पॉजिटिव रखना मतलब एंगल 90 से तो छोटा ही होगा। क्या ये बात समझ आ रही है? ए पॉजिटिव तो एंगल तो भैया स्लोप है, और स्लोप मतलब tan थीटा मतलब 90 से छोटा। और चौथा लास्ट केस क्या बन जाएगा यार, बहुत सिंपल केस है, वो क्या बन जाएगा, V T A negative U भी नेगेटिव दोनों ही नेगेटिव हैं अगर, है ना, नहीं u क्या हो गया पॉजिटिव, u क्या हो गया आपका पॉजिटिव, नेगेटिव तो इधर आ गया। तो ध्यान से देखो, इसमें हमने u को नेगेटिव रख लिया, अच्छा इस u positive वाला तो हमने कर लिया, u को देखो इसमें तो दोनों केस कर लिए ना, u ग्रेटर देन जीरो के दोनों केस कर लिए, इसमें u लेस देन जीरो के दोनों केस कर लेते हैं, तो u भी लेस देन जीरो और a भी नेगेटिव, मतलब कुछ यहां पे, मतलब अब यहां पे क्या होगा, u नेगेटिव है, इंटरसेप्ट कहां है नीचे, और ये यहां चला जाएगा। देखो क्यों यहां चले जाएगा, जब आप इसका एंगल देखोगे तो ये एंगल 90 से बढ़ाएगा, लेकिन आप बोलेंगे सर आप यहां क्यों ड्रॉ नहीं कर रहे, क्योंकि बेटा टाइम नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए इसलिए मैंने यहां ड्रॉ किया। देखो चार केसेस, मतलब समझ रहे हो ना कितना कुछ आ सकता है और कितनी छोटी छोटी बातें बारीकियां में छूट जाती हैं। और ये याद रखना ये सब NEET लेवल का है, ये बकवास मुझे नहीं सुननी है कि ये सर हमें ऐसा क्यों लग रहा है, कुछ बकवास नहीं, जितना मैं पढ़ा हूं उतनी पढ़नी है बात, इतना करना पड़ेगा ही पड़ेगा बस। जब हमें अच्छा करना है, अभी बहुत अच्छा कर रहे हो मैथमेटिक्स में, बिल्कुल नहीं डर रहे हो, यहां भी नहीं डरना है बिल्कुल, जितना मैं बोल रहा हूं उतना करना ही करना है, ठीक। चलो नेक्स्ट पे आते हैं, क्या आते हैं, तो हमारा मैंने बोला अभी क्या बनवाया आपको, वीटी कर्व बनवा लिए, ध्यान से स्टडी कर लेना। अब बोलता हूं कांस्टेंट Acceleration के ए बन गया, वीटी बन गया, कौन सा बन सकता है लास्ट, एसटी, एसटी बनाते हैं। देखो तो कौन सा कर्व बनाते हैं हम, एसटी कर्व बनाते हैं अब। तो एसटी कर्व की इक्वेशन सब मिटाने के बाद मुझे ये दिख रही है, लो यही तो तुम लोग प्रॉब्लम थी, याद करो सभी की यही प्रॉब्लम थी, तो आ जाओ इसी प्रॉब्लम पे वापस। याद करो फोर्टीन्थ प्रॉब्लम थी आई गेस, या फोर्थ प्रॉब्लम थी, I don't remember exactly, but graph वाले असाइनमेंट में ये प्रॉब्लम बच्चों को बहुत आ रही थी। तो ध्यान से देखें क्या है, ए कांस्टेंट में बोला है, ए कांस्टेंट में बोला है आपको एस टी कर्व बना दो, एस वर्सेस टी कर्व बना दो, है ना, एस वर्सेस टी कर्व बना देते हैं भैया। तो सबसे पहले क्या ढूंढेंगे, मैंने बताया आपको इक्वेशन ढूंढेंगे। तो S is equal to U T plus half A T square, हमें समझ आ गया भैया कि जब भी ए कांस्टेंट होगा टाइम पे डिपेंड नहीं करेगा, तो ये क्वेश्चन लगाएंगे। S proportional to T square, मैंने बोला था हाईएस्ट पावर देखनी है, क्यों देखनी है मैंने आपको लॉजिक भी बताया था, डोमिनेटिंग पावर होती है। तो वाई टाइम क्या बनेगा बता दो, पैराबोला। अब डिपेंड करता है, अगर ए पॉजिटिव है, अब ध्यान समझना, ए पॉजिटिव और यू भी ग्रेटर देन जीरो, ये हमेशा इंटरसेप्ट बताएगा कहां से स्टार्ट होता है, तो टी जीरो पे तो जीरो ही है, ध्यान समझना फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि टी जीरो रखोगे तो जीरो आ जाएगा, और ए अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव की तरफ खुलेगा, ध्यान समझ लेना। नीचे चलते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं, किस पे चलते हैं, फिर से एस टी, ए नेगेटिव, ए कैसा नेगेटिव, तो आपका थोड़ा सा इसको ऐसे बना देते हैं क्योंकि हमको पता है नेगेटिव है तो कहां खुलेगा, तो नेगेटिव में वो कहां जाएगा बेटा, नेगेटिव एस की तरफ। और इसमें यू से क्यों फर्क नहीं पड़ा, देखो मैंने बोला था यू से फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यू टी है, टी जीरो रखोगे तो वो हमेशा इंटरसेप्ट कितना आएगा, जीरो ही आएगा। देखो जीरो इंटू जीरो जीरो, ये सब जीरो आ गया, एस जीरो आ गया, मतलब टी जीरो पे एस जीरो आ रहा है। और क्या करते हैं, मान लो ऐसा बना देते हैं, अब कुछ बच्चों को डाउट हो रहा था ये वाली चीज क्या कि ए पॉजिटिव है और यू को नेगेटिव कर देते हैं भैया, आप बोल दो, आप ही तो बोल रहे थे, क्या फर्क पड़ा भैया, कोई फर्क नहीं पड़ा।
भैया कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि टी जीरो पे अभी भी ये जीरो आ रहा है, तो इसके पॉजिटिव नेगेटिव होने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। अब ध्यान से देख लेना, एस टी कर्व है, मैं बोल रहा हूं फिर ए नेगेटिव और यू फिर नेगेटिव, यू से देखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर से ग्राफ यहां से बन जाएगा। मतलब देखो सेम, देखो सेम, कोई फर्क नहीं पड़ा। हाँ एक ऑप्शन और था उसमें, याद होगा आपको, कुछ ऐसा आ रहा था, बिल्कुल देखो वही बात हुई यार, नीचे खुलना है यार उसने, ठीक है। ऑल्दो इसमें क्या होगा, इसमें छोटी सी डिफरेंस क्या होगा, इसमें जो जीरो होगा टी इक्वल टू जीरो पे वो जीरो तो आएगा, लेकिन इसका जो ये वाला पॉइंट है वो शिफ्टेड होगा। ये आपको मैं थोड़ा अच्छे से बताऊंगा जब मैं आपको प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ाऊंगा, तब और बेटर लेवल पे ये समझ आया भी होगा मेरे प्रोजेक्टाइल देख के, फिर से समझ आ जाएगा जब मैं अपना प्रोजेक्टाइल आपको फिर से दिखाऊंगा। बिल्कुल बात समझ आ रही है।